दोस्तों, पूरे भारतवर्ष में और खास करके नॉर्थ इंडिया में कड़ाके की ठंड शुरू हो गई है, इसीलिए हर कोई अपने लिए बेस्ट गीजर परचेज करना चाहते हैं। लेकिन बेस्ट गीजर को जब वो परचेज करने जाते हैं तो उनको हमेशा एक कंफ्यूजन होता है कि वो Instant Geyser ले या फिर Storage Geyser ले, क्योंकि उनको दिक्कत होता है कि Instant Geyser और Storage Geyser में एक्चुअली में अंतर क्या है। आपके इन्हीं कंफ्यूजन को ध्यान में रख करके मैंने ये वीडियो बनाया है। दोस्तों, वैसे मैं आपको बता दूं कि best geyser in India 2022 का सीरीज चालू हो गया है, जिसमें मैंने अब तक आपको 6 स्टोरेज गीजर्स के बारे में बताया। जो भी गीजर्स मैंने आपको अब तक बताया है वो best out of the best geyser है। वो हर एक एस्पेक्ट्स में बहुत शानदार गीजर है। अगर आप गीजर को परचेज करने के लिए सीरियस हैं तो आप इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। लेकिन आज इस वीडियो में Instant Geyser और Storage Geyser में क्या अंतर है वो मैं आपको बताने वाला हूं। <laughs> तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं Instant Geyser और Storage Geyser के डिफरेंस के बारे में। दोनों गीजर्स में क्या अंतर है उसे बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि टोटल कितने टाइप के गीजर्स होते हैं। दोस्तों, टोटल 4 टाइप्स के गीजर्स होते हैं, तो कौन-कौन होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। Storage geyser, instant geyser, gas geyser और solar geyser. Gas geyser LPG gas से चलता है, जबकि सोलार गीजर के लिए आपको सोलार पैनल लगाना पड़ता है। दोस्तों, गैस गीजर और सोलार गीजर जो है वो काफ़ी एक्सपेंसिव होता है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा डिमांड में नहीं होता है। लेकिन वहीं पे जब आप Instant Geyser और Storage Geyser को देखेंगे तो ये मोस्ट सेलिंग गीजर होते हैं। और मोस्ट सेलिंग गीजर ये इसीलिए होता है क्योंकि ये अफोर्डेबल होता है और साथ ही आपको इसे ऑपरेट करना बहुत आसान होता है। और जबकि Instant Geyser और Storage Geyser इलेक्ट्रिसिटी पे चलता है। गीजर्स के टाइप को समझने के बाद मैं आपको वो पैरामीटर्स बताता हूं जिसके आधार पे हम लोग ये डिस्कशन करेंगे कि Instant Geyser और Storage Geyser में क्या अंतर है। तो दोस्तों, टोटल 6 पैरामीटर्स हैं जिसके आधार पे हम लोग ये डिसाइड करने वाले हैं। तो वो 6 पैरामीटर्स क्या है वो मैं पहले आपको बता देता हूं। पहला है स्पेस कंजम्पशन, दूसरा टाइम रिक्वायर्ड फॉर हीटिंग, तीसरा लाइफ स्पैन, चौथा इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन, पांचवा एफिशिएंसी और छठा प्राइस। इन छह पैरामीटर्स पे ही हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले स्पेस कंजम्पशन का। दोस्तों, Instant Geyser बहुत कम स्पेस लेता है और ये कम स्पेस इसीलिए लेता है क्योंकि ये साइज में छोटा होता है, और ये साइज में छोटा इसीलिए होता है क्योंकि ये 1 लीटर से लेकर के मैक्सिमम 10 लीटर तक के कैपेसिटी में अवेलेबल होता है। अब अगर Storage Geyser की बात कर ले तो ये बहुत ज़्यादा स्पेस लेता है Instant Geyser के रिस्पेक्ट में, और ये इसीलिए लेता है क्योंकि इसमें स्टोरेज टैंक लगा हुआ आता है जिसमें आप पानी को स्टोर करते हैं। कैपेसिटी इसका होता है वो 6 लीटर से 35 लीटर के आसपास होता है। तो अब आप समझ सकते हैं कि Instant Geyser का स्पेस कंजम्पशन Storage Geyser से कम क्यों होता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि टाइम रिक्वायर्ड फॉर हीटिंग, यानी कि कितना टाइम लेता है Instant Geyser और Storage Geyser पानी को गर्म करने के लिए? तो दोस्तों Instant Geyser में बहुत कम समय लगता है पानी को हीट करने में, और ये बहुत कम समय का मतलब है कि ये फ्यू सेकेंड्स में, कुछ ही सेकेंड्स में आपको हॉट वाटर प्रोवाइड कर देता है, जबकि Storage Geyser कम से कम 5 से 10 मिनट या 7 मिनट लेता है पानी को गर्म करने के लिए। और इसके पीछे का कारण ये है कि Instant Geyser में कोई टैंक नहीं लगा होता है जहां पे पहले पानी को स्टोर किया जाए और फिर उसे गर्म किया जाए, जबकि Storage Geyser में टैंक लगा हुआ होता है जहां पे पहले पानी आता है और उसके बाद जो है वो पानी गर्म होता है। इसीलिए Instant Geyser कम टाइम लेता है Storage Geyser के लिए। तो चलिए अब बात करते हैं लाइफ स्पैन के बारे में और देखते हैं कि Instant Geyser और Storage Geyser में से किसका लाइफ स्पैन ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों Instant Geyser जो है सो ज़्यादा ड्यूरेबल होता है और इसका लाइफ स्पैन जो होता है सो वो ज़्यादा होता है। क्यों ज़्यादा होता है? तो इसके पीछे का कारण ये है कि चूंकि इसमें कोई वाटर टैंक नहीं होता है तो टैंक ना होने की वजह से इसमें वाटर स्टोर नहीं होता है। वाटर स्टोर नहीं होता है इसीलिए इसमें किसी तरह का कोरोजन का या फिर रस्ट का कोई समस्या नहीं होता है, तो इसीलिए इसका लाइफ स्पैन जो है ज़्यादा होता है। लेकिन वहीं पे जब आप Storage Geyser की बात करेंगे तो उसका लाइफ स्पैन Instant Geyser के रिस्पेक्ट में थोड़ा सा कम होता है, और कम इसीलिए होता है क्योंकि उसमें स्टोरेज टैंक लगा होता है और उसमें कोरोजन का प्रॉब्लम बना रहता है। वहीं पे अगर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन और हीटिंग कॉस्ट की बात करें तो Instant Geyser में पावर कंजम्पशन बहुत कम होता है। चूंकि Instant Geyser कुछ ही सेकंड्स में पानी को गर्म करके आपको प्रोवाइड कर देता है, इसीलिए पावर कंजम्पशन कम करता है, और चूंकि पावर कंजम्पशन कम करता है इसीलिए आपका जो हीटिंग कॉस्ट होता है वो कम आता है। लेकिन Storage Geyser का प्रोसेस अलग होता है, पहले टैंक में पानी स्टोर होता है और उसके बाद वो गर्म होता है, इसीलिए ये 5 टू 10 मिनट लेता है पानी को गर्म करने के लिए। और यही कारण है कि Instant Geyser के रिस्पेक्ट में Storage Geyser का इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन भी ज़्यादा होता है, और चूंकि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन ज़्यादा होता है इसीलिए इसका हीटिंग कॉस्ट भी ज़्यादा होता है। Instant Geyser और Storage Geyser के एफिशिएंसी को जब डिस्कशन करते हैं, जब उसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो आपको पता चलेगा कि Instant Geyser का एफिशिएंसी ज़्यादा होता है, और एफिशिएंसी इसीलिए ज़्यादा होता है क्योंकि उसमें कोई टैंक नहीं होता है, जिस वजह से ये 20 टू 30 परसेंटेज मोर पावर को सेव करता है। इसका मतलब ये हुआ कि स्टोरेज टैंक का जो एफिशिएंसी है वो इंस्टेंट टैंक के रिस्पेक्ट में कम होता है। लास्ट बट not least, अब बात करते हैं Instant Geyser और Storage Geyser के प्राइस और कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों Instant Geyser आपको 6000 टू 8000 के प्राइस रेंज में मिल जाएगा 6 लीटर का, जबकि Storage Geyser same price range में आपको 10 लीटर का मिलेगा। देखिए ये कोई फिक्स प्राइस नहीं है, लेकिन हाँ अप्रॉक्स यही प्राइस लगता है इतने लीटर्स कैपेसिटी के लिए। और ये कैपेसिटी की अगर बात करें तो ये 1 टू 10 लीटर में अवेलेबल होता है Instant Geyser, जबकि Storage Geyser 6 litre to 25 35 litre के कैपेसिटी में अवेलेबल होता है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि इंस्टेंट गीजर और स्टोरेज गीजर में क्या अंतर है। Best geyser in India 2022 का जो सीरीज चल रहा है उसमें मैंने अब तक आपको 6 गीजर्स बताए हैं। उन 6 गीजर्स में से सारे गीजर एक से एक बढ़ करके हैं। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाला, आपको बहुत मदद करेगा बेस्ट गीजर को सेलेक्ट करने में। दोस्तों उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे दे दूंगा।
आपका सपोर्ट इस चैनल को बहुत ज़रूरत है, इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए। सोच क्या रहे हैं, इंतजार किस बात की, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कीजिए और हमेशा हमेशा के लिए TeckFest Influencer YouTube channel के साथ जुड़ जाइए। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।